जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Shiva online classes में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको लेकर आया हूं 20 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस जो कि नए संसद भवन से संबंधित होंगे। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय ना लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 1 है, भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन कब और किसने किया? ठीक है, भारत के नए संसद भवन का उद्घाटन कब और किसने किया? तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा इसका ऑप्शन बी, 28 मई 2023 के लिए प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने भारत के नए संसद भवन का जो है वो उद्घाटन किया था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन की आधारशिला कब रखी थी? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का दोस्तों जो सही आंसर है वो है आपका ऑप्शन सी, 10 दिसंबर 2020। जी हाँ दोस्तों, 10 दिसंबर 2020 के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नए संसद भवन की आधारशिला रखी थी। तो यहाँ पर ऑप्शन सी एकदम सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 3, नए संसद भवन का डिजाइन किस कंपनी ने तैयार किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो नए संसद भवन का जो डिजाइन तैयार किया था दोस्तों वो किया था HCP designs ने। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर ऑप्शन डी होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 4। क्वेश्चन नंबर 4 है, नए संसद भवन का आकार कैसा है? तो दोस्तों नए संसद भवन का आकार जो है वो त्रिकोणीय है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए जो है वो एकदम सही आंसर है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको बता दें कि ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 5 है दोस्तों, भारत का नया संसद भवन कहाँ स्थित है? तो दोस्तों भारत का जो नया संसद भवन बन रहा है वो है दोस्तों नई दिल्ली में। ठीक है, सॉरी ये बनके तैयार हो चुका है और 28 मई 2023 के लिए इसका उद्घाटन भी हो चुका है। ठीक है, तो भारत का नया संसद भवन कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 है, नए संसद भवन के मुख्य वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्ट कौन है? ऑप्शंस आपके सामने हैं दोस्तों। तो नए संसद भवन के जो मुख्य वास्तुकार हैं दोस्तों वो हैं विमल पटेल। तो यहाँ पर ऑप्शन बी सही आंसर होगा।
अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 7, नए संसद भवन का निर्माण किस परियोजना के तहत किया गया है? तो दोस्तों नए संसद भवन का जो निर्माण किया गया है वो सेंट्रल विस्टा पुनर्विकास योजना के तहत किया गया है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 8, नए संसद भवन का क्षेत्रफल लगभग कितना है? तो दोस्तों नए संसद भवन का क्षेत्रफल है लगभग 65,000 स्क्वायर मीटर यानी कि वर्ग मीटर। ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 9। क्वेश्चन नंबर 9 है दोस्तों, नए संसद भवन में लोकसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो लोकसभा के लिए नए संसद भवन में दोस्तों जो है वो 888 सीटें हैं। ठीक है, नए संसद भवन में लोकसभा के लिए कितनी सीटें हैं? 888 सीटें। तो यहाँ पर ऑप्शन बी आपका एकदम सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 10, नए संसद भवन में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें हैं? तो दोस्तों नए संसद भवन में राज्यसभा के लिए जो है वो 384 सीटें हैं। तो यहाँ पर ऑप्शन डी आपका सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों आप इसको बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। हमारे Telegram Channel का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाकर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को एकदम फ्री डाउनलोड कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, नए संसद भवन को बनाने में लगभग कितने रुपए का खर्च आया है? तो दोस्तों नए संसद भवन को बनाने में लगभग 1200 करोड़ रुपए का जो है वो खर्च आया है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर सही आंसर होगा। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 है, नए संसद भवन के उद्घाटन पर कितने रुपए का सिक्का जारी किया है? ठीक है, तो नए संसद भवन का जब उद्घाटन हुआ तो दोस्तों उसमें कितने रुपए का सिक्का जारी किया है? तो दोस्तों यहाँ पर 75 रुपए का जो है वो सिक्का जारी किया गया था नए संसद भवन के उद्घाटन पे। तो ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 13 है दोस्तों, नया संसद भवन कितने मंजिला इमारत है? तो हमारा जो नया संसद भवन दोस्तों नई दिल्ली में है उसकी जो है वो कितने मंजिला इमारत है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी 4 मंजिला। ठीक है, हमारा जो नया संसद भवन है वो 4 मंजिला इमारत है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों हमारा क्वेश्चन नंबर 14, नए संसद भवन का निर्माण किस कंपनी ने किया है? तो दोस्तों नए संसद भवन का जो निर्माण किया है वो किया है टाटा प्रोजेक्ट्स लिमिटेड ने। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 14 का सही आंसर होगा ऑप्शन ए।
अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 15, नए संसद भवन में कितने समिति कक्ष का निर्माण किया गया है? तो दोस्तों नए संसद भवन में 6 समिति कक्ष का जो है वो निर्माण किया गया है। तो ऑप्शन डी यहाँ पर आपका एकदम सही आंसर है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 16। तो क्वेश्चन नंबर 16 है हमारा, पुराना संसद भवन का डिजाइन किस ब्रिटिश वास्तुकार यानी कि आर्किटेक्चर ने जो है वो तैयार किया था? न्यू संसद भवन के दोस्तों जो है वो क्वेश्चन समाप्त हो चुके हैं। अब कुछ क्वेश्चन आपके लिए आएंगे पुराने संसद भवन से, जो कि आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन मैं आपको बता चुका हूँ कि पुराना संसद भवन का जो डिजाइन है वो किसने तैयार किया था। तो क्वेश्चन नंबर 16 का दोस्तों सही आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि एडमंड लुटियंस और हर्बर्ट बेकर, यानी कि इन दोनों ने ही पुराने संसद भवन का जो है वो डिजाइन तैयार किया था। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 17। Question number 17 है हमारा, पुराने संसद भवन में लोकसभा के लिए कितनी सीटें थीं? दोस्तों पुराने संसद भवन में लोकसभा के लिए 543 सीटें थी। ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन बी यहाँ पर एकदम सही आंसर होगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 18। पुराने संसद भवन में राज्यसभा के लिए कितनी सीटें थीं? पुराने संसद भवन में दोस्तों राज्यसभा के लिए 250 सीटें थीं। तो यहाँ पर ऑप्शन ए आपका एकदम सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19, पुराना संसद भवन कब बनकर तैयार हुआ? तो पुराना संसद भवन जो दोस्तों तैयार हुआ था वो हुआ था 1927 में। तो ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही आंसर होगा। अब चलते हैं दोस्तों इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन की तरफ। तो भारत में संसदीय व्यवस्था किस देश से ली गई है? तो दोस्तों भारत में जो है वो संसदीय व्यवस्था ली गई है कहाँ से? ब्रिटेन से। तो ये थे दोस्तों 20 क्वेश्चंस। वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में जो मैंने आपको क्वेश्चन कराए हैं उन सभी का है जो दोस्तों आंसर की दिया गया है। तो आप इस वीडियो के PDF file को जरूर डाउनलोड करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर भी जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।